हाय एवरीवन, अगर आप बीए के फर्स्ट सेमेस्टर में है, आपके पास म्यूज़िक वोकल है तो ये वीडियो आपके लिए ही है। ये जो question paper है 2023 का है। अगर आप बीए के फर्स्ट सेमेस्टर में है और आप यू से कर रहे हैं तो आप यू के अंडर आपका कॉलेज आता है तो 45 नंबर का होता है आपका question paper, जिसमें आपको तीन घंटे दिए जाते हैं। question paper हर एक मीडियम में आता है, हिंदी में, इंग्लिश में और पंजाबी में, जिसमें भी आप देना चाहते हैं आप दे सकते हैं इजली। तो आइए हम देख लेते हैं। हिंदी मीडियम वालों में, इंग्लिश में सब में सेम ही पूछते हैं, कोई डिफरेंस नहीं होता है, बस लैंग्वेज अलग होती है, ठीक है। तो जैसे यूनिट नंबर फर्स्ट में पूछा गया है, राग से आप क्या समझते हैं, इसकी जातें स्पष्ट करना है। तो आपको राग और जाति आना चाहिए। आपके पास ऑप्शन है नोट शीट और नोटेशन प्रणाली के गुणों और दोषों का आपको यहाँ पे वर्णन करना है। गुण भी बताने हैं, दोष भी बताने हैं, नौ नंबर का है। फिर है यूनिट सेकंड, जिसमें है सप्तक से आप क्या समझते हैं, इसके क्या प्रकार है। तो सप्तक के पा जो भी प्रकार है वो आपको बताना है, और या फिर आप अलंकार की परिभाषा दे सकते हैं और कोई पांच आपको अलंकार बताना है, ठीक है। ये हिंदी ग्रामर नहीं है, ये म्यूज़िक है, तो म्यूज़िक के अकॉर्डिंग जो भी अलंकार होते हैं वो आपको यहाँ पे बताने हैं। फिर आ जाता है यूनिट नंबर थर्ड, जिसमें पूछा है और स्वर संगीत में तबले की क्या प्रासंगिकता है या तानपुरा का संक्षिप्त विवरण दीजिए तथा उसके भागों को समझाइए। तो या आप स्वर संगीत में तबले की क्या प्रासंगिकता है ये कर सकते हैं, या तानपुरा का आपको विवरण करना है और उसके कौन कौन से भाग है, तानपुरा आपने देखा ही होगा, वो बताना, नौ नंबर का है। फिर है फोर्थ यूनिट, जिसमें है तीन ताल के सिंगल और डबल लयकारी लिखिए। तो आपने अगर तीन ताल पढ़ी और उसकी सिंगल और डबल लयकारी धा दिन धिन धा ऐसे करके जो होता है वो सब पढ़ा तो लिखना है। आसान होता है म्यूज़िक, कोई टफ नहीं होता है। उसके बाद राग भोपाली के द्रुत ख्याल का स्वर लिखना है। राग भोपाली अगर आपने पढ़ी है उसका द्रुत ख्याल, तो ये नम, नाइन नंबर का है, दोनों में से एक ही अटैम्प्ट करना है। फिर आ जाता है फिफ्थ यूनिट, जिसमें आपके पास टोटल तेरह क्वेश्चन है, जिसमें से आपको नौ अटैम्प्ट करना है, जैसे कि यहाँ पे ऑलरेडी बताया गया है। तो पहला पूछा गया है दादरा ताल में कितनी तालियां हैं। फिर है राग अल्हिया विला बिलावल की थाट क्या है। उसके बाद राग भोपाली के गायन का समय क्या होता है, राग भोपाली किस टाइम गाया जाता है। फिर है तीन ताल में कितनी मात्राएं होती है, श्रुति से आप क्या समझते हैं, ख्याल कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। भारतीय संगीत में कितने कोमल स्वर है, पंडित वी एन भातखंडे का जन्म कब हुआ था, राग भोपाली की जाति क्या है, राग अलिया बिलावल का आरोह आरोही लिखिए।
आरोह लिखना है, ठीक है। उसके बाद है संपूर्ण जाति में कितने स्वर होते हैं, संगीत की परिभाषा दीजिए, दादरा ताल में कितनी खालियाँ हैं, तो ये आपको बताना है। ऑलराइट, बहुत इजी पेपर है, नौ नंबर का है, लास्ट क्वेश्चन भी नो अटैम्प्ट करेंगे तो। सेम पंजाबी मीडियम के लिए वालों के लिए भी आप पढ़ सकते हैं, सेम ही है। राग, नोटेशन, सप्तक, अलंकार, वोकल, तानपुरा, तीन ताल, राग भोपाली, उसके ख्याल, उसके नोटेशन और फिर ये एक एक नंबर वाले क्वेश्चन, बस यही आपको पढ़ना है। और आप प्रीवियस ईयर का question paper देख लेना क्या क्या आया वो भी पढ़ लेना, फिर आप पेपर को आसानी से क्रैक कर सकते हैं, अटैम्प्ट कर सकते हैं। आपको ऐसे ही और भी वीडियोस देखनी है, आप प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देखें और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर देखें। Thank you guys, bye.